पता है, अब हम बिहारियों को ट्रेन में लाद लाद कर सेब का पेटी कश्मीर से नहीं मंगाना पड़ेगा। अब खुद Bihar के गोपालगंज जिले में सेब की खेती होगी। जी हाँ, अब गोपालगंज बनेगा कश्मीर। बात ऐसी है कि गोपालगंज में नया कृषि योजना लाया गया है, जिसमें अब गोपालगंज में सेब भी उगाए जाएंगे। यानी कि हम bihari अब Bihar में उगाए गए, यानी कि Bihar के ज़मीन पर उगाए गए सेब ही खा सकेंगे। नमस्कार, मेरा नाम हर्षिता सिंह है और आप मेरे साथ जनता जंक्शन देख रहे हैं। बात ऐसी है कि गोपालगंज में जल्द ही सेबों की खेती का ट्रायल शुरू होने वाला है। हिमाचल प्रदेश में पैदा होने वाली सेब की उन्नत किस्म हार्मोन 99 की खेती के लिए गोपालगंज को चुना गया है। इसके लिए किसानों को ट्रायल के लिए पौधे भी उपलब्ध कराए गए हैं। ऐसा बताया जा रहा है कि गोपालगंज की मिट्टी जो है वो सेबों के लिए फायदेमंद है, यानी कि यहाँ पर आसानी से सेबों की खेती हो सकेगी। खेती के लिए किसानों से भी निवेदन किया गया है और उन्हें यह कहा गया है कि परंपरागत खेती को छोड़कर वह सेबों के खेती के लिए कदम आगे बढ़ाएं। हालांकि ट्रायल के लिए उचका गांव प्रखंड के 4 किसानों को हिमाचल प्रदेश में पैदा होने वाली सेब की उन्नत किस्म हार्मोन 99 की खेती के लिए भी चुना गया है। इन किसानों को ट्रायल के लिए पौधे उपलब्ध करा दिए गए हैं। ऐसा भी बताया जा रहा है कि अगर किसान सेबों के खेती के लिए आगे बढ़ेंगे तो उनकी आमदनी में भी बढ़ोतरी होगी। वहीं ये भी कहा जा रहा है कि ट्रायल में लाए गए पेड़ों से जून महीने तक पत्ते आ जाएंगे। वहीं दूसरी तरफ 2 वर्षों के अंदर इसमें फूल भी देना शुरू हो जाएगी। किसानों को 3 वर्ष के अंदर सेब की अच्छी फसल और उसकी पैदावार के साथ साथ अच्छी आमदनी भी हो सकती है। लेकिन ये तो की हमने फायदे की बात, मगर इस खेती में चुनौतियां भी कम नहीं है। कई सारी चुनौतियां हैं इस खेती में और इसमें सबसे बड़ी चुनौती जो है वह है जल जमाव की। किसानों को सेब को तैयार करने में और उसके जो पौधा तैयार हो जाएगा उसके बाद भी यह परेशानी है कि पौधे में जल जमाव के कारण कीड़ा ना लग जाए। Bihar जैसे इलाके में जल जमाव जैसी कठिनाइयां हैं।
ज़्यादातर इलाकों में जहां सेब उगाया जाता है वह पहाड़ी क्षेत्र होता है, जैसे कि वो कश्मीर का इलाका है जहां पर पहाड़ी क्षेत्र है, जिस कारण जल जमाव जैसी शिकायतें नहीं आती। लेकिन यह Bihar है, Bihar में जल जमाव जैसी शिकायतें आए दिन आती रहती हैं। इसलिए ऐसा माना जा रहा है कि Bihar के जमीन पर सेब उगाना कठिन कार्य हो सकता है। लेकिन अगर सच में इन सभी परेशानियों का समाधान निकल जाता है और सच में किसान सेब उगा लेते हैं गोपालगंज की जमीन पर, तो इससे अच्छी खुशखबरी क्या ही हो सकती है। ऐसा भी बताया जा रहा है कि Bihar के किसानों के लिए ये जो खबर है वह सोने पे सुहागा जैसी खबर है। अगर Bihar में सेब उगती है तो इससे ना सिर्फ किसानों को फायदा होगा बल्कि इसके साथ साथ आम लोगों को भी फायदा होगा। Bihar में रोजगार के जरिए में भी बढ़ोतरी मिलेगी और Bihar के लोग दूसरे राज्य पर आश्रित होना शायद थोड़ा कम कर देंगे। अगर Bihar में सेब उगाया जाता है तो सेब के दाम में भी कमी आएगी और हर वर्ग के लोग आसानी से सेब को खरीद कर खा सकते हैं और इसके आयात में आने वाली खर्च का भाड़ा भी बचेगा और Bihar को इससे कई सारे फायदे भी होंगे। इस लोगों को जो ट्रांसपोर्टेशन टैक्स होता है जो सेब पे आती है, जिसके कारण सेब का दाम बढ़ता है, वह भी नहीं देना पड़ेगा, जिसके कारण सेब का दाम भी कम हो जाएगा। अब देखना ये है कि क्या सच में ये जो खेती है वह सफल हो पाती है, क्या Bihar के किसान यह जो कार्य है उसे भी सफल कर देंगे और क्या Bihar में सच में सेबों की खेती होने लगेगी।